तर केरला स्टोडी देख लिए क्या कहाले के बारे में कैसा नोव रहा देखे मैं आज ही सुबहे एक बड़ी ट्रिप से हैं तैंक यू पवन मैं आज ही एक ब़ूट बड़ी ट्रिप से आया हूँ दस दिन की और बहुत थका हुआ था पर केरला स्टूरी एक ऐसी फिल्म ती जिसे मैंने सोच के रगा था ये फर्स डे फर्स शो देखनी ही है क्योंकि इतना हार्ड हिटिंग टॉपिक है ऐसा टॉपिक है जो मेरे दिल के बहुत करीब है और काफी टाइम से इसके बारे में प आपको देखनी ही चाहिए शुरुआत से लेकर एंड टक जो स्क्रिप्ट है जो नेरेटिव बिल्कुल पकड़के चलती है फिल्म में कोई एक ऐसा मोमेंट नहीं जहां पर आपको लगेगा कि यहां वीक पड़ रही है यह आपको कुछ फोर्स मेसेज देने की कोशिश कर सुधिपतो सेन का डिरेक्शन फर्स क्लास है विपुल अमृतलाल शा का जो प्रेजेंटेशन है वाव फैबूलस और यह इस टॉपिक इतने सेंसिटिव टॉपिक पर फिल्म मनाने की हिम्मत करना भाई मैं सलूट करता हूं विपुल अमृतलाल शा को एंड सर प्लीज कीप मेकिंग सच फिल्म साथ सेंसिटिव टॉपिक गॉड ब्लेस यू मोर पावर तो यू एंड हम ओडियन्स का सपोर्ट बिलकुल आपके साथ पूरे टाइम रहेगा देखे अब ये फिल्म तो कह रही है कि सची गटनाओ पर आदारित है और हमने पहले भी ऐसी काफी जो गटना है ये सुनी है लोगों की मूँ जुमानी सुनी है जो पीडी लड़किया होती है उनकी जुमानी सुनी है जो फैमिलीज होती है उनकी जुमानी सुनी है तो देखे इस चीज को जुटलाया नहीं जा सकता कि फिल्म में जो दिखाया है उसमें सच्चाई है ठीके आकडे जो है आकडे मैंने तो रिसर्च की नहीं है बट फिल्म कह रही है कि 30,000 ओफिशल है 50,000 से जादा अनओफिशल आकड़े हैं वो मैं नहीं जानता पर डेफिनेटली ये एक मुद्दा है जो वहाँ पर रहने वाले लोग और जो समाज सेवी लोग है वो जानते हैं पर देखी सचाई तो है ना मतलब ऐसा कोई जूटी बात तो है नहीं कि जो दिखाया जा रहा है और इतनी भयावाय बाते हैं कि आपको बुरा लगेगा कि अगर ये शायद किसी इंसान के साथ हुआ है कुछ लड़कियों के साथ हुआ है तो ये कितनी दरंदीगी है मतलब य इनसान कैसे सोच सकता ये करने के लिए और इनसान किस तरह की वहशियत दिखा सकता है कि अपने एक धार्मिक मकसद के लिए किस इनसान को और कैसे कुछ ग्रुप को ये नो कैसे बहला फुसला के अपनी तरफ खीचेगा इसमें मतलब अगर ये सचाई अगर ये ऐसे हो रहा है लोग ये कर रहा है तो ये मतलब शर्म आनी चाहिए उने अपने आपे शरम ते एक बहुत चोटा वर्ड है जो इसमें कहते हैं कि नरक की आग में चलेगा यह वही लोग है जो नरक है लो और शर्माद तो सुपप है अधा शर्मा को देखिए हम पहले बहुत फिल्मों में देख कुक है और उनका काम बहूत ज़ादह अच्छा होथा है ? बट हमने देखा है कि बहुत सारी जो फिल्में होती है उसमें उनका जो रोल होता है बहुत ही छोटा सा होता है या एक पासिंग रोल होता है पर हम सबको उनकी अबिलिटीज के बारे में तो कोई शंका कभी रही नहीं है इतनी sensitive film में इतना meaty रोल जो की 80% of the screen time ले रही है इतना fabulously उन्होंने अपना performance दिया है कि आपको लगेगा कि वाव जिस टाइप से उन्होंने एक मल्याली लड़की का जो mannerism होता है जो accent होता है tonality है जो पकड़ा है आपको बिल्कुल नहीं लगेगा कि एक नौर्थ इंडियन शर्मा लड़की है जो यह perform कर रही है super performances में अदाशर्मा को कहना चाहूंगा कि ma'am you have performed really well and I would like to see you doing such sensitive and serious and you know meaty role जिसे हम कहते हैं वो मैं definitely आपको more and more देखना चाहूंगा मैं स्क्रीन पर और अदाशर्मा के अलावा जो बाकी की तीन लड़किया है इस फिल्में जो उनके साथ दिखें उन्होंने योगीता बिलानी है सिद्धी इद्नानी है and in fact वो जो आसिफा बनी है मुझे उनका यामनी आराज अधिवन जो की लड़के हैं जो नेगेटिव शेड में उन्होंने भी अपना काम बहुत अच्छे से करें लेकिन नेगेटिव शेड के करेक्टर अगर आपको उनसे घिन मचने लग जाए चिड होने लग जाए मतलब दे आर डूइंग जो रियली वेल यहाँ पर सभी करेक्टर वैसे आपको गंदे करेक्टर से उतनी ही चिड हो रही है मतलब अपना काम बहुत अच्छे से करें परफॉमेंसे वाइस सबने अच्छा काम किया है सिनमाटग्राफी टॉप नौच है मेकप में कहना चाहूंगा मेकप डिपार्टमेंट जो है कॉस्ट्म डिपार्टमेंट उन्होंने अब तक आम बहुत अच्छे सी कहीं पे भी आपको फेक नहीं लगते हैं यह करेक्टर जो है इतने नाच्रल वहाँ पे कॉलेज में पढ च् ideas आप च्छा जोबीन और शायद से उतना महल करेट नँच हो पर क्योंकि क्योंकि इस अदिकार जो है तो बढ़ेंडिय क्योंड देःबर शोड़ं कर जाने वाले कश्मीर तो शायद नतने कार पाए पर इंप槍द भल अने वाले टाइम में इसका इंपैक्ट बढ़ने ही वाला है। लोगों से क्या दर्खास करेंगे इस करकेरला स्टोरी को देखने हैं। और अगर फिल्म मेंकर यह कह रहा है कि इस में जो तीन लड़कियों की सचचाई दिखाइगे ही हैً। वो रियल स्टोरी पर बेज्ड है। तो अगर आप उसे एक फिल्म की तरह देखें fund always بهले लाइफ बखेने चाहिए। बिल्कुल देखिए, अपने आपको जागरूप करें, सतर करें, बस अपने आपको ख्याल रखें, और जो गलत चीजे हो रही है, उसे गलत कहने की खुल कर हिम्मत भी दिखाएं, यही कहना चाहूंगा लोगों से फोर स्टार में देना चाहूंगा, बहुत प्यारी फिल्मती फोर स्टार